हेलो बच्चों आज हम फिर आपके सामने आए एक बहुत बड़े टॉपिक को लेकदर जिसके डिमांड बहुत समय से बच्चों की है टीचर्स की और बहुत सारे इस्ट्रिक्शन दिवस्ते की थी कि मैं बहुत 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 की ट्रेणिंग आजाता हूं मरत डेख रहे हैं कि बडी मुष्किल से सारी अनिक्शक्रों कर रह में नहीं चुल फैर में सब्सक्रा पर बहुत बन्त क्या हो और जिससे क्या होगा क्लास 12 का 90% प्लस रीच किया जा सकता है तो वन बाइवन सिर्फ 11 पॉइंट पर आपको फूकस करना है और बाकी सारी चीज़ें भूल जाएं ठीक है सबसे पहला पॉइंट है सर्फ मोटिवेटेड यू कैंड डूइट मीन्स हमेशा दिमाग में बात रखिए कि आप से यह चीज हो सकती है और यह मोटिवेशन आपके विशन होना चाहिए कि कोई कुछ इन पूछते समय क्लास में कि टीचर्स क्या सुचेंगे आपके पिलीज क्या सुचेंगे बिल्कुल भूल लाइं इन सब चीज़ों क्यों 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 कि आपने उस प्रिप्ट लिखना आपको है और जो रज़र्ट आएगा वो आपका होगा ना वह आपकी टीचर्स का है ना आपके ट्लास में तो पर फर्स तिंग कि से अपकर सकते हैं सेकंड दिंग एंटार से लेकर सिंटू वीप मंध है यह स्वाट मीज जो भी सिलेवर से बोड का ठी उनको क्या करना है आपको उर्य सार मंत में मंथ से वीप में आपको अपना संग में ना चींद कर लेना चींद से रिविज़न और ठाट गते हों क्लेरे पहले चीज़ और बहुत बड़ी चीज़ कि स्कूल में बच्चे कम जाते हैं रिगलर सिंसियर रही है जो पढ़ाया ले ट्लास को पुरी तरह से पिक करिए और साथी साथ पंक्चोल नहीं टाइल से अपनी ग्लास में पहुंचे हैं ठीक है और वालो दर इंस्ट्चिन अफ समय करते हैं चेकिह अपनी सकशिस करें चीज़ कियो हैं सब्सक्राइट तक किंच민 कोसरा इस जो आपके सब्सक्राइब है और फॉलो दे इंस्ट्रेक्शन दा टीचर से टिकेट एंड डी कंफूज टिकेट टिकेट टिसी इवन पर कंफूज मत हुए त्युकि आपका एक टॉपिक पर कंफूजन फृदर और उस टॉपिक्स के डिलाइटि जो टॉपिक्स होंगे उनमें आप कंटीन हो जाएगा सब्सक्राइब करें ना वीक में कम सकम एक बार जरूर देखें और वहीं आईसी के बच्चे काउंसिल वेबसाइट से ही अपनी कोई भी चर्चावर्श पर करें ठीकेट वैं क्यानेगा आपको प्रस करो सेलेबस और एनी एक अटेटिक पर आपको मालूं नहीं होगा बोर बच्चों एक्जामनेशन प्रपरेशन के लिए अटर से काउंसिल से भी आते हैं। फोकुस्स ओन नियाएटी को नियाएटी को जा सकते हैं वस फॉर्स एंड कीप इन माइड कि दाट सीवेस्टी एंड इस गुड और बेस्ट और बेस्ट नियाएटी मेटियल उकेज़ेस्द इस्फोर एकनोमिक्स फॉकशा होता है लेकिन बिजनस ओक्रटा करेंगे लेकन्स थांग कियो क्या करेंगे सबसे पहले क्या काम करना है उचे पूरे पूरे पांच सब्सक्राइब करना है और जो आपको समझ में उसका सेल्फ नोट्स बनाईए प्लीज दूसरों के नोट्स सब्सक्राइब कोशिश करिए कि आपको अपनी सब्सक्राइब करना पड़ेगा कि स्कूल आप बहुत सारे इंस्टूशन पर वोचिंग पढ़ने जाते हैं तो मुझे लगते हैं कि इससे आपका जो परस्टूर्स सब्सक्राइब है वो निश्ट अफेक्ट दो रहा है कि सब्सक्राइब है कि और इस तैन आपको कम दो कंड़े आपका कंडे निकल जए तो सभी हैं चुछ प्रपरेशन टाइम सब्सक्राइन ताइम ये आपको करना पड़ेगा नेच्ट पॉइंट है ओलवेश सब्सक्राइब और मार्किंट इंग गाएं लेकिन अलब हृइब गरे उस पर कने अवर अपनिया आधर को सब्सक्राइबर देम्आपैंचव सर्थ मैनेजमेंट उस इनड़े सब्सक्राइबर है तो वह क्या थे मैंनेजमेंट नियुद है what is management means general perspective 11 answer what to understand my management means your understanding regarding management and define management this is the definition of management okay and three different motion and there are three different answers so always concerned with what boards marking scheme which is given by the board in their own website okay this always appear in school test exams and three boards bachchen सुस्ते कि हम सब त्यारी कर लिए स्कूल के एक्जाम क्यों देंगे है ना हम final board देंगे तो मैं बहुत बड़ी बाद कहता हूं कि examination hall के अलावा कोई ऐसा place नहीं है जहां आप तीन गंटे-गंटी दो लिखते हैं इसलिए उस practice को कभी बन चुड़े और आपके अपने स्कूल जे सारी आपने अपने आप ना आन आपना हक्री टाइंग यू शुट टेस्ट वर्सेल्ट के आपके टीचर्स जो है वो बोर्ट की आंसर स्क्रिप्ट एवलेशन में आते हैं और दे लोज और भूब सबस्क्रीट बोड़िए अपने करें पर इसी फ्रेंशिप को मत आगू परा ले तो किर बुक्स आपके टीचर्स और आपके पेरेंट्स ही आपके बेस्ट वेल विशर है और दुन्या में कोई नहीं ठीक है तो अपना एक फूचर आपना जो एक पाशन है कि आप 90% प्लस की और जाएंगे वो सिर्फ आप से हो सकता है मैं आज भी आपसे लास लाइन के साथ उती बात कितम कर रहा हूं कि आज सर जुका के पढ़ लीजे कल जीवन बर सर उठाके चलेंगे और आज आपने इन केयर टेकर से सर उठाके बात की तो जीवन बर सर जुका के चलना पड़ेगा keep your study regular and sincere and punctual with your own plans and best of luck for bird examination 2021 all the best